छह महीने से ज़्यादा गुजर गए हैं, लेकिन रूस यूक्रेन को परास्त नहीं कर सका है। अमेरिका व नेटो के सभी देश यूक्रेन की सहायता में लगे हुए हैं। ऐसे में रूसी विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव ने बुधवार को तीसरे विश्व युद्ध के परमाणु और विनाशकारी परिणामों की चेतावनी दी है। ऐसे में अमेरिका और रूस के बीच परमाणु युद्ध की अटकलें लगी हुई हैं। चूँकि अमेरिकाऔररूस दोनों ही नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में हैं, ज़्यादा तबाही नॉर्थ हेमिस्फीयर में ही होगी। अमेरिका के साथ नेटो देश होंगे और रूस के साथ चीन हो सकता है। रूस और अमेरिका दोनों के पास भारी मात्रा में परमाणु हथियार हैं। अगर दोनों देशों में परमाणु युद्ध हुआ तो तबाही का ऐसा मंजर होगा कि आधी से ज़्यादा दुनिया उसे देखने के लिए जिंदा ही नहीं रहेगी। भूखमरी का ऐसा आलम होगा कि चारों तरफ तरह तरह मच जाएगा और असंख्य लोग भूखों मर जाएंगे। अब प्रश्न उठता है कि वो कौन से लोग होंगे जो इस तबाही से बच जाएंगे। युद्ध के बाद अर्जेंटीना के लोग, कुछ ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के लोग शायद बच जाएं। ये जगह सदर्न हेमिस्फीयर में है, जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर यानी कि युद्ध के स्थल से काफ़ी दूर है। अगर युद्ध हुआ तो बीसों साल तक नॉर्थ के देशों में भूखमरी रहेगी। हीट रेडिएशन से बीमारियां फैलेंगी। एक्सपर्ट्स का कहना है कि इस महायुद्ध में कम से कम पांच अरब लोगों की मौत होगी और इन परमाणु बमों से इतना धुआं उठेगा कि यह सूरज को पूरी तरह से ढक लेगा और सूर्य की किरणें धरती पर नहीं पहुंच पाएंगी, जिसकी वजह से बीमारी तो चारों तरफ फैलेगी ही, फसलें भी सारी नष्ट हो जाएंगी, जो भूखमरी का बड़ा कारण बनेंगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।